डीप नॉलेज में आपका स्वागत है दोस्तों। आज मैं मेरे बाइक का लेफ्ट और राइट साइड फेयरिंग निकाल दिया है और फ्रंट वाइजर भी निकाल दिया है। दोस्तों Pulsar RS 200 का फेयरिंग निकालने के लिए आपको एक फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर अच्छा वाला कोई ब्रांड का चाहिए और एल की सॉकेट बोल्ट जो स्पीडोमीटर में लगा है वो निकालने के लिए दो एल की चाहिए, जो फिलहाल आपके बाइक टूल बॉक्स में बाय डिफॉल्ट दिया गया है। तो दोस्तों फिलहाल आप देख सकते हो मेरे बाइक का विदाउट फेयरिंग व्यू। आपको मैं आज सभी सेंसर के बारे में कुछ जानकारी दूंगा। बाइक ओनर होने के नाते आपको ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। RS 200 एक स्पोर्ट्स बाइक है, इसमें ज़्यादातर सेंसर लगा है। तो दोस्तों सबसे पहले हम व्हील पे चलते हैं। दोस्तों RS 200 का दोनों व्हील में sensor disc लगा है, व्हील घुमाने से ये भी उसके साथ घूमता है। तो दोस्तों ये देख लीजिएगा, ये है sensor disc. दोस्तों हम जब बाइक राइड करते हैं तभी दोनों व्हील घूमता है, उसी के साथ ही sensor disc भी घूमता है और उसी के पास ही दो एम एम गैप में व्हील स्पीड सेंसर, जो कि हम ABS sensor कहते हैं, वो लगा है। sensor disc में जो स्टिक टाइप का है वो बार बार स्पीड सेंसर यानी ABS sensor के पास से गुजरने से पल्स काउंट होता है और दोस्तों इसी पल्स को काउंट करके स्पीड सेंसर यानी ABS sensor ECU को इंफॉर्मेशन भेजता है। दोस्तों सभी BS4 bike में जैसे कि जहां पर ABS brake दिया गया है वहां में स्पीड सेंसर यानी ABS sensor दिया गया है। दोस्तों ये ABS sensor ही बाइक का ब्रेक को कंट्रोल करता है, ऐसे में आपका व्हील स्किड नहीं करता है। तो दोस्तों ये पीछे का व्हील का जो है sensor disc है। चलिए मैं आपको ABS sensor दिखाता हूँ। जैसे कि ये आप जान चुके हैं sensor disc क्या है, इसको क्लीन रखना है दोस्तों। ये बेंड होगा तो आपका ब्रेकिंग ठीक से नहीं हो पाएगा। आप किसी भी करके इसको फाइन रखना, अच्छे रखना, इसको मतलब क्लीनर से क्लीन करना, स्प्रे कर देने से ये क्लीन हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए हम आपको ABS sensor दिखाते हैं। RS 200 में ABS sensor काम कर रहे हैं या नहीं, ये जानने के लिए आप एक आसान तरीका से चेक कर सकते हो। तो दोस्तों जब भी आप बाइक राइड करोगे यानी स्टार्टिंग करोगे तभी ये ऑन रहेगा, कुछ देर रनिंग करने के बाद ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा, यानी आपका सेंसर ठीक से काम कर रहा है, ऐसे आप पता कर पाओगे दोस्तों। तो चलिए ये देखते हैं, ये ABS sensor यही है ABS sensor का वायर। तो आप देख सकते हो ये छोटा सा मतलब वायर ABS sensor का ही वायर है, ये नीचे गया है आप देख सकते हो, और नीचे ABS sensor लगा है। ये तो देख रहे हो ये ABS sensor है, ये 10 नंबर का वोल्ट में लगा है। इसको अगर आप क्लीन करोगे तो आप इंजेक्टर क्लीनर में क्लीन कर सकते हो। दोस्तों यही जो ABS speed sensor है ये ECU को इन्फॉर्मेशन जो भेजता है। सभी BS4 bike में ABS sensor होता है, sensor disc होता है और दोस्तों ECU भी होता है। ECU मतलब इलेक्ट्रिक कंट्रोल यूनिट, जो हमारा बाइक का ब्रेन है। तो दोस्तों यहाँ ध्यान से देख लीजिएगा, यहाँ पे भी 10 नंबर बोल्ट लगा है ABS sensor में। इसमें कभी भी कीचड़ घुसने मत देना और साफ करते वक्त यहाँ पर पहले साफ करना, पानी से अच्छे से स्प्रे करना, sensor disc और ABS sensor क्लीन रहना जरूरी है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए मैं आपको लेफ्ट साइड दिखाता हूँ। दोस्तों RS 200 में oxygen sensor जो कि कैटलिक कन्वर्टर से पहले लगा रहता है, ये देख लीजिएगा, ये है oxygen sensor, O2 sensor जिसको कहते हैं। कुछ भाई लोग पूछते हैं O2 sensor कहाँ है, आप देख लीजिएगा ये O2 sensor है। दोस्तों अगर आप इसको क्लीन करना चाहोगे तो इंजेक्टर क्लीनर से इसको भी आप क्लीन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों अगर आपका बाइक क्लच दबाने पर बार-बार स्टार्ट बंद हो रहा है तो आपको ये क्लच स्विच चेंज कर देना है। कुछ भाई लोग नहीं जानते हैं क्लच स्विच कौन सा है, तो आप देख लीजिएगा ये क्लच स्विच का वायर है, यहाँ पे कनेक्ट हुआ है, इसको डिसकनेक्ट करना है यहाँ पे, और ये सेवेंटी सिक्स रुपीज़ में मिलता है। आप यहाँ से मतलब क्लच लीवर के नीचे जो है स्क्रू को निकाल के ये निकाल सकते हो। दोस्तों क्लच स्विच को चेंज कर देने के बाद आपको क्लच दबाने पर बार-बार जो स्टार्ट बंद हो रहा है ऐसा सिचुएशन नहीं आएगा और ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको अभी map sensor, throttle position sensor, coolant temperature sensor, temperature sensor, fuel level sensor और Rollover sensor दिखाऊंगा। दोस्तों ये इसका मैं लोकेशन आपको बताऊंगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर थ्रोटल बॉडी जो है, यहाँ पर ढेर सारा सेंसर लगा हुआ है। थ्रोटल बॉडी मतलब एयर क्लीनर से और इंजन हेड के बीच में जो एल्यूमिनियम पाइप टाइप का है वही थ्रोटल बॉडी है। दोस्तों यहाँ से सही से दिखता नहीं है, मैं आपको राइट साइड से दिखाता हूँ, आप ध्यान से यहाँ देख लीजिएगा। ये चेसिस के साइड में ही है थ्रोटल बॉडी, आप देख सकते हो। ये जो फ्यूल टैंक है इसके नीचे एयर क्लीनर है, उसके साथ देखिए नीचे जो है वो थ्रोटल बॉडी है। दोस्तों थ्रोटल बॉडी को देखने के लिए टैंक को निकालना पड़ता है। फिलहाल मैं टैंक को नहीं निकाल रहा हूँ क्योंकि इसको निकालने के बाद काफ़ी सारा फिटिंग करना पड़ता है। तो दोस्तों फिलहाल मैं आपको यहीं से दिखा रहा हूँ, इसमें थ्रोटल बॉडी है अंदर। तो थ्रोटल बॉडी पे दोस्तों मैप सेंसर या थ्रोटल पोजीशन सेंसर ये दोनों सेंसर लगा है। और दोस्तों इसमें फ्यूल इंजेक्टर भी लगा है। और दोस्तों ये जो इंजन हेड आप देख रहे हो इसमें मतलब टेम्परेचर सेंसर यानी कूलेंट टेम्परेचर सेंसर ये लगा है और ऑयल प्रेशर स्विच लगा है। दोस्तों RS 200 Pulsar में बी एस फोर में फ्यूल लेवल सेंसर जैसे कि ये फ्यूल टैंक के अंदर है। और दोस्तों Rollover sensor, ये सेंसर ना दोस्तों आपको बाद में मैं आपको दिखाऊंगा, ये टैंक का जो फास्ट वोल्ट है उसके नीचे चेसिस के नीचे है। तो दोस्तों ये बाद में आपको दिखा दूंगा मैं कहाँ पे है, ये मार्किंग करके आपको मैं दिखा दूंगा। Rollover sensor, जैसे कि Rollover sensor की वजह से ही आपका बाइक अगर गिरेगा नीचे तो ये स्टार्ट ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। ये Rollover sensor की काम है दोस्तों, स्टार्ट को ऑफ कर देना। दोस्तों मेरे बाइक को आप ध्यान से देख लीजिएगा, यहाँ मैंने जब ये सब फेयरिंग निकाल दिया हूँ उसको फिटिंग करना भी थोड़ा सा डिफिकल्ट है दोस्तों, क्योंकि ये सही इंस्ट्रूमेंट ना होने पर अच्छे से फिटिंग नहीं हो पाता और थोड़ा सा गैप रह जाता है। तो मैं आपको बाद में कोई फिटिंग वीडियो आपको मैं दिखा दूंगा।
और मैं मतलब शूट नहीं कर पा रहा हूँ फिटिंग वीडियो, तो मैं सिंगल ही हूँ, इसलिए आपको मैं बाद में दिखा दूंगा। तो देखिए ये सही इंस्ट्रूमेंट ना होने पर आप कभी भी फेयरिंग को मत निकालना। आपको मतलब स्टार स्क्रू ड्राइवर अच्छा वाला कोई ब्रांड का चाहिए, नहीं तो आप सही से स्क्रू को नहीं निकाल पाओगे। एक बार स्क्रू डैमेज होने पर वो डैमेज हो जाएगा, आप उसका मतलब नई शोरूम में भी आप नहीं ढूंढ पाओगे उसका स्क्रू। तो ध्यान रखना दोस्तों, आपके पास अगर सही इंस्ट्रूमेंट हो तभी ये आप निकल सकते हो, और जानकारी थोड़ा बहुत है तो आप इसको निकाल सकते हो। दोस्तों मेरे बाइक में जो डबल हॉर्न लगा है, पीछे डबल हॉर्न जो हेला का लगा है, फ्रंट में बाइक का जो स्टॉक हॉर्न लगा है, उसके लिए मैंने दोनों रिले यूज किया हूँ, जो कि मैंने छुपा के रखा हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ देख लीजिएगा, नोटिस कीजिएगा, मैंने जो पहला हॉर्न का रिले फ्रंट में है और दूसरा हॉर्न का रिले बैटरी के पास है, आपको मैं दिखा रहा हूँ। यही पर्सन है, देखिए ये रिले में यहाँ पे फ्रंट हॉर्न का रिले, ये रूट्स का रिले है दोस्तों, मैंने यहाँ पे छुपा दिया है। तो दोस्तों आप भी इसको छुपा के ऐसे रख सकते हो, ऐसे में रिले आपका अच्छा रहेगा। तो दोस्तों जब भी आप आपका फेयरिंग निकालोगे, अंदर आपको देखना है अच्छे से, क्योंकि इसमें जो वाशर वगैरह रहता है कोई मतलब डैमेज ना हो, इसीलिए अगर डैमेज हो गया है तो आप नया वाशर चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए ये जो पेट्रोल टैंक के ऊपर बूट लगा है, रबर बूट, और यहाँ देख लीजिएगा ये जो दूसरा रिले यहाँ पर है मेरा, ये जो हेला हॉर्न का रिले लगा है। तो दोस्तों ध्यान रखना, अब जब कभी भी आप यहाँ बैटरी प्रेशर निकालोगे ये थोड़ा चेक करना, टर्मिनल थोड़ा टाइट है या लूज है, अगर लूज है तो टाइट कर देना। और दोस्तों यहाँ देख लीजिएगा ये एयर क्लीनर है, इसको डैमेज ना हो इसलिए मैं ऊपर रबर लगा दिया हूँ, आप भी ऐसे रबर लगा सकते हो। तो दोस्तों ये बूट टाइट रहना ज़रूरी है, अगर लूज हो गया तो आप नीचे सोल्यूशन लगा के इसको टाइट कर सकते हो, इसको भी टाइट रखना है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना है, जो Rollover sensor यहाँ ही है, जैसे कि मैंने रेड सर्किल आपको दिखाया था, Rollover sensor यहाँ पर लगा है।
दोस्तों जो टैंक का फ्रंट वोल्ट है उसी के नीचे ही Rollover sensor है, जैसे कि चेसिस के अंदर छुपा होकर रहता है।
दोस्तों मैं RS 200 Pulsar का लेफ्ट साइड का कुछ चीज़ आपको दिखाऊंगा, जैसे कि इसमें जो दो प्लग है ये दिखाऊंगा दोस्तों, प्लग कितना तक रहना चाहिए। देखिए ये मेरा प्लग, ये अंदर का एक प्लग, ये बाहर का एक प्लग, ऐसे प्लग फिटिंग होता है। प्लग का जो वायर आप देख रहे हो दोस्तों ये अंदर से आया है, आप देख सकते हो कैसे घुमा है और ये कोयल के पास गया है। और दोस्तों जो दूसरा प्लग है उसका कोयल जो चेसिस का पीछे है वो दिखाई नहीं दे रहा है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। मैं, मैं थोड़ा मार्किंग कर रहा हूँ, आप यहाँ नज़र डालिएगा, यहाँ पे है। इसी तरह bike related डीप जानकारी के लिए मेरे channel डीप नॉलेज को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, हो सके तो मुझे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करना। Thank you दोस्तों, जय हिंद।